नमस्कार दोस्तों, एक्जाम T20 चैनल में आप सभी का स्वागत है मैं प्रियंक का, एक्जाम T20 चैनल पे आप सभी को इंडिन जोगरफी और हिस्ट्री की क्लासिस प्रोवाइट करवा रहे हैं जो भी बच्चे UP, PCS या RO, RO जैसे एक्जाम के प्रिपेशन कर रहे है या और भी किसी एक्जाम के प्रिपेशन कर रहे है तो वो इस वीडियो से हल्प ले सकते हैं, चैनल से जूड़ करके अपनी तैयारी कर सकते हैं अभी तक जो classes आ रही हैं इस channel पर वो Indian geography और history की है Indian geography में पिछली कई classes हो चुकी हैं आप वीडियो जाकर के देख सकते हैं जिसमें हम लोग Indian geography cover कर रहे हैं NCRT से और history में भी हम लोग जो history cover कर रहे हैं उसमें प्राचीन धारत का इतिहास चल ला है NCRT से हम लोग cover कर रहे हैं तो अगर आपको वीडियो अच्छे लग रहे हैं तो प्लीज और लोगों तक भी शेयर करें और अच्छे से preparation करते रहें साथे practice जरू करिए क्योंकि जो भी chapter complete होते जा रहे हैं उनके last में जो NCRT question होते हैं वो आप solve करने की कोशिस करिए अगर आपने अच्छे से वीडियो देखा है और पढ़ाई की है तो आसानी से आपसे वो प्रशन हल हो जाएंगे अगर नहीं हो रहे हैं तो आप comment करके answer ले सकते हैं या अलग से में वो question आप लोग को solve करवा दूँगी तो चलिए आज की class start करते हैं आज जो chapter है वो है जलवाई आगे हम पढ़ने वाले हैं जलवाई इससे पहले हमने भारत के बारे में उसका basic introduction समझा उसका विस्तार वगेरा कैसा क्या है यह समझने के बाद हमने उसका वहगौलिक विभाजन देखा जिसमें हिमाले और यह सब चीज़े हम लोग पढ़ चुके हैं जो छे विभाजन किये थे ठीक है उसके बाद हमने नदियां पढ़ी है अब जो अगला chapter है वो जलवाई हूँ है इतनी चीज़े cover कर चुके हैं आप पिछले वीडियो देख सकते हैं और map के थूँ आपको बाकाइदा classes अच्छे से दी प्राकृतियों एवं अपवा के बारे में पढ़ चुके हैं किसी छेत के प्राकृति पर्यावरण को समझने के लिए तीन मूल तत्वों में से दो तत्व यही हैं देखिए अगर आप हमाई साथ पढ़ नोट्स मैंने पहले भी बोला है आप सभी लोग बनाते चलिए तो में देख के वायू मंडली अवस्था के बारे में आज पढ़ेंगे तो आप लोग इसको आगे कंटीनू कीजिए इसमें कुछ प्रसंद दिये गए हैं कि हम दिसंबर में उनी वस्थ क्यों पहनते हैं या फिर मई के महीने में गर्म क्यों होता है हमारे ले इतना जून जु प्राकृतिक भिनिता से भी भरी हुई है और यहां पर लोग रहते हैं उसी की वज़े से क्या है बिन बिन है जैसे कि हम लोग देखेंगे साउथ इंडिया की बात करें अगर दक्षिड वारत की बात करें वहां रहन सेल और वहां का पहनावा डिफरेंट है जबकि जमू क्या डिफरेंस है रितू में क्या डिफरेंस है यह हम इस चैप्टर से सीखेंगे और जानेंगे कि यह अंतर है क्यों है ना एक विशाल छेत्र में लंबे समयावधी तीस वर्षे अधिक में मौसम की अवस्थाओं तथा विवित्ताओं का कुल्योगी जलवाई है सबसे प शेत्र है उसमें बहुत से लंबे समय तक के लिए जैसा भी मौसम की अवस्थाओं चल रही है वह क्या है उसी का कुल्योगी जलवाई है मौसम क्या है आज अभी देखिए जैसे गर्मी हो रही है ठीक है मान लीजे कल तक बभी बारिश होने लगे तो यह जो दिन डेली का जो परिवर्तन है यह क्या है मौसम है यहां पर जो विवित्ता आ रही है रोज रोज वो क्या मौसम है लेकिन मौसम एक दिन से ले करके हफसे भरतक या महीने भरतक भी ऐसे रह सकता है क्यों कि देखिए गर्मी का मौसम कुछ समय तक रहता है फिर ठंडी आती है लेकिन दि गर्म रितू हो जाएगे उसके बाद जैसे ठड़नी बहुत समय तक रहती है तो क्या सर्द रितू हो जाती है और ऐसी बहुत सी रितू है मिल करके क्या बनाती है जलवायू बनाती है तो सबसे पहले तो दिफनेशन आप लोग नोट कर लिए एक विसाल छेत्र में लंबे समय अवधी 30 वर से अधिक में मौसम की अवस्ताओं तता विवित्ताओं का कुल योग ही जलवायू है मौसम एक विसे समय में एक छेत्र के वायमंडल की अवस्ता को बताता है आगे पॉइंट से आप नोट दाब पवन आर्दिता तता वर्सन एक ही होता है ठीक है अब देखो जो मौसम के तत्त है वही जलवायू के तत्त है आप से कोश्चन पूछा जा सकता है कि जलवायू के तत्त इन में से कौन-कौन से हैं अब हमें पता होने चाहिए तभी तुम ऐलिमनेट कर पाएंगे इन कि मौसम और जलवायू के बारे में ये उसके तत्त हो जाते हैं सकेंड पॉइंट आपने नोट कर लिया होगा आगे बढ़ते हैं आपने अवश्री ध्यान दिया होगा कि मौसम की अवस्था प्राया एक दिन में कई बार बदलती है लेकिन फिर भी कुछ सब्ता महीनों करें बार बदलता है लेकिन कुछ सब्ता तक जो वायमंड्लि अवस्था वो एक समान बनी रहती है जैसे दिन गर्म होंगे या तो फिर ठंड़े हो गर्म हैं कई दिन तक गर्म दिन रहते हैं तो कैसा रितू हो जाएगी व गर्मी वाली रितू हो जाएगी ऐसे ही ठंडा ह होगा या हवादार होगा मौसम यह डिफनेट रहेगा वायुमंदली अवस्था पर महीनों के औसत वायुमंदली अवस्था के आधार पर वर्स को ग्रीश्म शीत या वर्षा रित्वों में विभाजित किया जाता है नेक्स्ट पॉइंट नोट करिए यह अगला महीनों के औ वायुमंदली अवस्था क्या था पर वर्ष को ग्रीश्म या वर्षा में विभाजित किया जा सकता है तो हमने सबसे पहले क्या देखा कोई मौसम है एक यह मानली जो मौसम है अब मौसम बहुत समय तक रहेगा तो क्या वनेगी फिस्थू बनेगा अब बहुत सारी रिट् जो अवस्ता सेम रहेगी तो किसी भी छेत्र की जलवायू को निर्धारित करेगी समझाया अब आगे पढ़ते हैं विस्व को अनेक जलवायू प्रदेसों में बाटा जाता है क्योंकि विस्व में अलग-अलग भगौलिक अवस्थाएं हैं अलग-अलग मौसम हैं अलग-अल कारग है उसका उच्चा वच अलग है वहांका अक्षान्स अलग है कई चीजों पर निर्भर करता है जारत की जलवायू कैसी Давайте क्यों सब्की मांसून है पर मानसूनी होने के बावजूर भी बहुत वी वित्ता है वो भी अभी हम आगे पढ़ेंगे आगे समझते हैं अब देखिए मानसून की डिफनेशन दी गई है बहुत अच्छे से आप नोट करिए मानसून सब्द की वित्पत्ती अर्भी शब्द मौसिम से हुई जिसका अधिक तर्थ है मौसम मानसून कार्थ एक वर्ज के दौरान वायू की दिशा में रितू के अनुसार परिवर्तन है तो मानसून क्या है अर्भी सब्द मौसिम से उत्पन हुआ है और इस कार्थ क्या है एक वर्ज के दौरान वायू की दिशा में रितू के अनुसार परिव करतन हो रहा है लगभग एक साल में उसको क्या वोलने है वो मांसून है तो भारत का जो म वा पाई जाती है देखिए प्रश्ण पूछा जा सकता है कि किस जगए पे कैसी जलवाई हुए मानिजिए आपको दे दिया गए एशिया की जलवाई किस प्रकार की मुखिता किस प्रकार की तो दक्षिड एसिया और दक्षिड पूर जो एसिया है वहाँ पर कैसी जलवाई वग एक रूपता होते हुए भी देश की जलवाई वस्ता में इस पर्ष्ट प्रादेशिक भिन्यताएं हैं आईए हम दो महत्पूर्ट तत्व तापमान इंव वर्षण को लेकर देखें कि एक इस्थान से दूसरे इस्थान पर तथा एक मौसम से दूसरे मौसम में इनमें क तो गोल सीख सकते हैं कैसे समझेंगे जैसे क्यों हमारे भारत में देखते हैं त्रादेशिक भिन्यता है है तो मौनसूनी जलवाई है ना पर उसके बावजूद भी भिन्यता है कैसा है अब इसी को आगे एक्स्प्लेइन किया गया उधारण से वही हम लोग पढ़के समझ की जबेंगे गर्मियों में राज़स्थान के मरुस्थल में कुछ स्थानों का तापमान 50 ascills तक पहुंच जाता है जबकि जम्मौ कश्मीर के पहल गाम में तापमान लगजव 20 dgc रहता है सर्दी की रात में जम्मौ कश्मिर में द्रास का तापमान माइनस 45 dgc तक हो सकता अब समझने कैसे तो इस उदारण से हमें क्या पता चला कि राजस्थान में जो मरुस्थल वाला छेत है वह तेजी से गर्ण होगा और वहां तापमान क्या पचास डिगरी तक पहुंच जा रहा है और जबकि जम्मो कश्मीर ठीक भारत का ही एक दूसरा छेत है जम्मो कश्मी वहां पर तापमान क्या है काफी कम उससे 20 degree centigrade तक रहता है तो मांसूनी जलवाई है लेकिन दोनों जगे के अभी निता मिल रही है और सर्दी की रात में अगर जम्मो कश्मीर के द्रास वाले छेत्र की बात करें तो क्या होगा तापमान यहां माइनस 45 degree centigrade तक हो सकता लेकिन स समुद्र तर्प के जो छेत मिलेंगे वहां पर आपको जलवाई हो या मौसम बिल्कुल भी ने मिलेगा वहां पर मौनसून कैसा होगा वहां पर थोड़ा आध रहेगा वहां पर तेंपरिचर आप देख रहें 22 degree centigrade तक है जबकि ठंडी के पास का क्यों क्योंकि समुद्र क्य नहीं होता लेकिन अगला गलग जमु कश्मीर में यह वहां पर क्या है पहाड़ी चेत्र है हीमाला है उसके पास में और वहां कि जलवाई च्छेत्र ने वहां पर क्या है कि ऊपर पहाड़ियां जब उचाई पर बढ़ते हैं तो ताप मां घटा जाता है इसलिए वहां का तापमान कैसा है, माइनस 45 डिग्री सेंटीगेड तक है, अब मरुस्थल में क्या है, मरुस्थल उल्जा का अच्छे से उश्योशड कर लेते हैं, तो एकदम से तापमान के है, 50 डिग्री सेंटीगेड तक पहुंच जाता है, गर्मियों के टाइम पे, लेकिन जम्मू कश्मी तापमान के अच्छे से और दिन में बहुत अधिक अंतर होता है, जैसे, थार के मरुस्थल में दिन का तापमान 50 डिग्री सेंटीगेड तक हो सकता है, जबकि उसी रात या नीचे गिलकर 15 डिग्री सेंटीगेड तक पहुंच सकता है, दूसरी और केरल या अण्वान निक को बार में दिन तथा रात का तापमान लगभग समान रहता है, अब ये किस वज़य से होता है, समझें, विग्यान में हमने पढ़ा है, जो उर्जा के अच्छे और सोशक होते हैं, वो उर्जा के अच्छे और सर्जक भी होते हैं, तो थार का मरुस्थल का है, तापमान जि लेकिन ठंडे भी देड़ से ही होते हैं इस वज़े से उसके जो पास का छेत्र है जैसे अंडिवान निकोबार यहीं सब में लगभग तापान सामान रहता है वहां पर कोई चेज नहीं आता जो समुद्र तटके पास के एरिया वहां पर तापमान में बहुत जादा भीनिता को देखने को नहीं मिलेगी अब वर्षण की ओर ध्यान दे वर्षण के रूप में रूप तथा प्रकार में ही नहीं बलकि इसकी मात्रम रितु के अनुसार भी वित्रण में भी बिनिता होती है ठीके एक-एक हम समझ रहे हैं कारक उन्हेंने तत्व देखे थे तापमान व आगे समझते हैं कुछ छेत्रों में जैसे अभी हमने यह समझा दिया आप वर्षण की ओर ध्यान दे तो वर्षण के रूप में रूप तथा प्रकार में नहीं बलकि इसकी मात्रा भी भिन भिन होती है भारत में ही हम देखते हैं कि मेगाले वाले रीजन में बहुत अधिक बारिश होती राजिस्थान वाले इधर एरिया में आ जाएंगे बहुत कम बारिश होती है तो वर्षण भी तत्तु है जलवाई का यह मौसम की जो भिनता उसके लिए हिमाले में वर्षण अधिकतर हिम के रूप में होता है तथा देश के शेजभाग में यह वर्षा के मौसम आता है बारिश होती है मिगाले वाले रीजेन में क्या है 400 सैंटीमीटर से भी जादा है लेकिन दीरे दीरे जब मौसम पश्यम की तरफ बढ़ेगा पूर्व में सबसे ज़ादा बारिश और पश्यम के और बढ़ने पे क्या 10 सैंटीमीटर से भी कम रहưởng जाती है ये कुछ छेतों जैसे तमिल नाडू तर्ट पर अधिकतर वर्सा अक्टूबर और नौंबर में होती है मौनसून हमारे एंटर करता है केरल वाले तर्ट पर सबसे पहले वारिष शुरू होती है तो वहाँ पर क्या जून में आ जाता है मौनसून जून से लेकर के सप्टेंबर तक नौर्मली जो है वर्सा का मौसम हमने माना है भारत में होता है लेकिन जो तमिल नाडू आलद तर्ट है यहाँ पर जो बारिष होती वो लोटते हुए मांसून से होती है तो मतलब बारिष कब होते एक्टूबर नौंबर में जैसे मैं पता चलता है तमिल नाडू के किसी छेत्र में कि बाढ़ा गई ठंडी के मौसमें भी सुनते तो ऐसा क्यों होता है ऐसा इसलिए होता कि जब लोटता हुआ मांसून आता है तो तमिल नाडू के तरफ पर बारिश करता है तो अलग-अलग जगे पे अलग-अलग समय पे बारिश भी हो रही है और कितनी बारिश हो रही है ये भी अफेक्ट कर रहा है जलवायू को सामानी रूप से 30 छेत्रों के तापमान में अंतर कम होता है अभी हमने उपर भी ये चीज़ पढ़िए देश के आंतरी भागों में मौसमी या रितुनिश्ट अंतर अधिक होता है 30 छेत्रों में इतना बदलाव नहीं होगा लेकिन जो आंतरी भाग होगे मैदानी भाग हो सबसे ज़्यादा बारिस लोट के आंगे राजस्थान तक तरफ बढ़ेंगे पश्रिम के तब तो क्या 10 सेंटीमीटर से भी कम है यह भीनिता है लोगों के जीवन में भी वित्ता लाती जो उनके भोजन वस्तों घरों के प्रकार में भी दीखती है कैसे पता चलेगा देख चावल वहां ज़्यादा उपरसता है तो वहां के लोग चावल ज़्यादा खाते हैं लेकिन आगे बढ़ेंगे जैसे मैदानी शेत्रे वहां पर गेहूं जो वाकी हर चीज़ें उगाई जाती तो यहां पर खान पान अलग हुआ फिर उसके आगे बढ़ेंगे राजिस्थ जगे का बस्त भी अलग हो और घर की बनावट भी उसी हिसाब से होगी जैसे नौर्थ इस्ट्रीजन में बारिस बहुत ज्यादा हो रही तो वहां के घर की बनावट वैसी होगी जिन छेत्रों में बारिस कम हो रही है गर्मी ज्यादा हो रही वहां पर क्या है अलग तरह के घर बनेंगे तो ये विवित्ता पूरे भारत में देखने को मिलती है इस बॉक्स में जो चीजे दे गई है उससे हम पता लगा सकते हैं कि क्या-क्या भीनेता देखने को मिलती है अब जलवाई भी नियंद्रण के बारे में पढ़ते हैं किसी भी छेत्र की जलवाई को जित करने के लिए कौन-कौन से कारक हैं जलवाई के लिए तो अक्षांस तुंगता वायुदाब एवं पवंतन्त समुद से दूरी महासागरी धार आये तथा उच्चावच पहला क्या अक्षांस लैटिट्यूड दूसरा क्या है तुंगता अल्टिट्यूड और जो विंड्स चल रही हैं उनके बारे में पढ़ेंगे अब कितनी डिश्टेंस है समुद से उसमें डिश्टेंस हम यहाँ पर देखेंगे चौथा कारक पात्वा जो ओशन करन चलती है महासागरी धार आये और छठा क्या है उच्चावच किसी भी छेत की कैसी भीनिता ह यही सारे कारक हमें आगे पढ़ने और एक करक्या पॉइंट नोट करते चलिए उनके बारे में जानकारी लिखते चलिए प्रत्वी की गोलाई के कारण इसे प्राप्त सौर उर्जा की मात्रा अक्षांसों के अनुसार अलग-अलग होती है इसके परिणाम सरूप विश्व पत्वरत से ध्रों की और सामानेता घटता है जब कोई व्यक्ति प्रत्वी की सतय से उचाई की और जाता है तो वायू मंडल की सगनता कम होती जाती तद अतापमान घट जाता है इसलिए पहाडियां गर्मी के मौसम में भी ठंडी होती है समझना है हमें अक्षांस के बारे पर समान तापमान नहीं मिलता है सौरूर्जा अलग-अलग समय पर अलग-अलग अक्षांस पर अलग-अलग मिलती है जब हम 6th class के NCRT पढ़ेंगे तो उसमें बहुत अच्छे समझ पाएंगे अभी हम सिंपल से समझने की कोईसिस करते हैं कि जो अक्षांस है इन पर अलग अलग सौरूर्जा हमें अलग-अलग मौसा में प्राप्त होती क्यों क्यों कि देखें यह जैसे सूर्य है इसके चारों प्रत्वी चक्कल लगाती है तो अलग-अलग जगए पर सूर्य का प्रकास क्या होगा कभी ऐसे पढ़ेगा कभी यूं कभी यूं तो अलग-अलग अ इसी तरह क्या movie कि अक्षान्स है आप बात करते हैं को यह जो भूमद सागरी वाला रीजन है यह है जैसे कुछ उश्ण हो गया उसके ऊपर बढ़ेंगे तो शीतोर्ष वाला हो गया सीत वाला हो गया पोलर रीजन अलग अलग जगें पर क्या है तापमान उपर जाने पर घर्टा जाता है कि जीरो डिग्री से इधर बढ़ते जाएंगे तो क्या होगा गड़ता जैगा जैसे ही उचाई पर बढ़ेंगे अब यहाँ पर दो कारक है पहला तो अक्षान्स दूसरा है उचाई अक्षान्स के लैटी ठंडा होगा है ना और उचाई क्या है जैसे ही हम लोग जितनी उचाई पर बढ़ेंगे तापमान घटता जाएगा ठीक है तो आल्टिट्यूड भी है फिर आगे बात करते हैं किसी भी छेत्र का वायुदाब यो पवंत अंत्र उस इस्थान के इस्थान सता उचाई पर पर बाइब जाएगा तापमान घटेगा जहां पर वहां पर वायुदाबते ज्यादा होगा पवन कैसी चलेंगी ठंडे जगे पर पोलर रिजन पर क्या चलेंगी ठीक है और अलग जगे पर अलग कुछ जैसे हम पर्मानेंट विंट्स पढ़ते हैं कुछ लोकल विंट्स फिर उसके बाद हम उपर बढ़ेंगे तो क्या चलती है वेश्टर लीश चलती है पच्छुआ पवने उससे उपर जाएंगे यह जो चलती है ठीक है इनको क्या बोलते पोलर विंट जो चलती है तो अलग-अलग छेत में अलग-अलग शांस में और अलग-अलग मुचाई पर अलग-अलग जो पवन्तंत्र है उससे भी निर्भर करती है जलवाईव जक्स क्लास के एंसीयाटी पढ़ेंगे बहुत अच्छे से कवर करेंगे अभी सिर्फ मैं समझाने की कोशिस करीं यहां पर एंसीयाटी में हमें क्या समझाया जा रहा है तो वहां पर आप सारी प समझाय से दूरी बढ़ती है या प्रभाव कम होता है ठीक है यहां से पढ़ते हैं इस प्रकार या तापमाने वर्षा के वित्रव को प्रभावित करता है समझाय का जलवाई उपर समकारी प्रभाव पढ़ता है जैसे समझाय से दूरी बढ़ती है प्रभाव कम होता है महा दीपी अवस्ता गर्मी में बहुत अधिक गर्म एवं सर्दी में बहुत अधिक ठंड कहते हैं। महा सागरी धाराय समुद से तटकी और चलने वाली हवाओं के साथ तटी छेत्रों की जलवाय को प्रभावित करती है। महा सागरी धाराय के लिए कोई भी तटी छेत्र जहां गर्म या ठंडी जलदाराय वैती हैं और वायू की दिसार समुद से तटकी और हो तब वह तट गर्म या थंडा हो जाएगा। देखें आपर क्या समझा जा रहा है। महा सागरी धाराओं का भी फर्ग पड़ता है। जैसे कि जो भूमद सागर की तरफ बढ़ रही है हमाई तो क्या होगी वो शीत होगी जो भूमद सागर से चल रही होगी पूल की तरफ वो कैसी होगी थंडी महा सागरी जल धाराएं होगी अलग-अलगत रहे कि जैसे हमने क्यों रोशियों पढ़ा है अलासका पढ़ी है लोग पढ़ते हैं अब इन महासागरी जल्धाराओं का भी बहुत प्रभाव पढ़ता है किसी भी मौसम पर यहीं हमें बताने की कोशिस की जा रही है जैसे कि कोई भी तटी छित जहां गर्म या थंडी जल्धाराएं बहती हैं वायू की दिशा समुद्र से तट की ओर हो या भी बहुत फर्क पढ़ता है ठीक है आगे पढ़ते हैं अंत में किसी स्थान की जल्वायू को निर्धारित करने में उच्चावच की भी महत्तपूर्ण भूमिका होती है जैसे माल लीजे मैदानी इलाका है फिर पठारी इलाका उसके आगे बढ़ते हैं यह हिमाले जैसे ह वर्षा लाने वाली दश्थाषिओं को रोकने में सक्षम हो तो यह शेत में वर्षा का करण भी बन सकते हैं सबसे बड़ी एक्जामपल हम लोग ले सकते हैं हिमाले का परवतों के पवन विमुख धाल अपेक्शाकत सूखे रहते हैं समझते हैं जैसे हिमाले हैं वो जो सीद जलधाराएं हैं सुरी जलधाराएं नहीं जो भी धाराएं आती है वायू आती है सीद वायू आती है साइबेरियन हवाय जिन्हें बोलते हैं जो polar हवाय आती है भारत की तरफ, क्योंकि भारत पूरी तरह रूश्ल कडबंदी तो है नहीं, यहाँ पे क्या है, कि अलग जो latitudinal extent है, वो भिन है, इस वज़े से फिर भी लेकिन जो हिमाले है, वो क्या करता है, वो Siberian हवाओं को आने से रोक लेता है, इसलिए यहाँ का मौस सून आता है, वो इससे टकरा कर क्या करता है, बारिश करता है, इससे सबसे पहले नौर्थीश्ट वाले रीजन में, या जो पश्चिमी घाठ है, वो केरल वाले तरप बारिश कराने के लिए कारक है, तो ऐसे ही क्या करेगा, बारिश करने में भी वो हल्प करेगा, लेकिन परवत पवन विमुख धाल अप एक शक्रत सूखे रहते हैं जैसे यह परवत हैं यहां से टक्राकर इन्हों यहां पर बारिश हो गई पर जब यह पवन आगे बढ़ेगी तो यहां पर क्या रहेगा अप एक शक्रत यह सूखा रहेगा बस यह बात हमें समझाने की कोशिस की जा रही है तो यह जो कारक हैं अब इनकॉम डीटेल में समझेंगे जैसे हमने कौन-कौन से कारक पढ़ेते हैं अक्षांस तुंगता वायुदा इवन पवंतन्त समसेदूरी महासाग्यधारा उच्चवच अक्षांस सौरूर्जा अलग-अक्षांस पर अलग समय पर अलग इसलिए वहाँ पे भिनिता पाई जाएगी ये कारक है वायुदा वेवन पवंतन्त प्रेशर बेल्ट कैसा है किस जोन में आता है ठीक है वो भी एक कारक हो सकता है और कैसी पवने चल रही है व्यापारिक पवने हैं पच्वा पवने हैं या पूरवी पवने हैं हम लोग प जानक से मान लीजे जैसे मरुस्तले बहुत जादा गर्म हो जाएगा और रात के समें बहुत ही ठंडा हो जाएगा महासागरी धाराएं डिपेंड करेगा वो क्या है कि महासागरी धाराएं गर्म है या ठंडी है उससे भी बहुत फर्क पड़ेगा जलवायु का के निर्ध भारत की जलवाई को सबसे पहले प्रभावित करने वाला पहला कारव कौन सा है अक्षांस करक व्रत देश के मद्धिभाग पश्चिम में कक्ष के रन सेले करके पूर्म में मिजोरम से होकर गुजरती है देश का लगवर आधा भाग करक व्रत के दक्षिड में इस्तिते जो मिजोटी विशुकटी बंदी छेत्र है करकव्रत के उत्तर में सेश्फज भाग उपॉश Promise करकती बंदी इसलिए भारत की जलवाई में उजोक्र करककी ए जलवाई के जलतों की विशेशता अं उसलिए सबसेक पहले अक्षांस रेखा एमने समझ ली थी है अब ये है जैसे घूम अदिरेखा इसी के उपपर वड़ेंगे तो लगबग जो साड़े तेज डिग्री अक्षांस रेखा है वो हमारे भारत से हो करकी गुजरती है, मान लीजी ये भारत है तो जो ये अक्षांस रेखा है 1.3 डिगरी जिसको हम कर्क रेखा बोलते हैं टॉपिक ओफ कैंसर बोलते हैं ये भारत को दो भागों में विभाजित करती है जिससे क्या है जो कर्क रेखा गुजरती सबसे पहला आप लोग गुजरती कि कर्क करक रेखा कितने राज्यों से हो करके गुजरती बहुत बार यह प्रेशन पूछा गया बहुत इंपॉर्टेंट है यह प्रेशन ले दिया जाता है UPSC में और UPSC भी कई बार पूछ चुकी है कि करक रेखा किस राज्यों से होकर नहीं गुजरती तो आपको जब पता होगा क नहीं किन राज्यों से हो twark के गुजरती तब ही आप बता पाएंगे ठिक है तो आगे पढ़ते हैं करक रेखा जहां से गुजरती उसके जो का भाग है दक्षिड वाला भाग क्या कहलाता है उश्ल कटि बंधी ठीक और इसके उपर वाला कहलाता है उपोश्ल कटि बंधी अभी हमने बताया था आपको प्रेशर बेल्ट जह हम लोग पढ़ेंगे तब इन चीजों को समझेंगे अभी सिर्फ आप याद रखिए फिर आ आगे जब हमाले को पढ़ेंगे जो कारक हैं जो उच्चा वच पढ़ेंगे उससे और चीज़े क्लियर करेंगे अभी आप सिर्फ इतना समझें आगे समझते हैं उचाई उचाई कैसे कारक हो सकती है भारत के उत्तर में हमाले है इसकी ओसत उचाई लगभग 6000 मीटर है भार नहीं परवतों के कारण इस छेत में मदेश्या की तुरना में ठंड कम पड़ती अब उचाई समने उचाई कैसे कारक हो सकती है उचाई इसलिए कारक है हिमाले की है he इसे भारत के तो जो उदर से साइवेजयन हवाएं आती है इनको रोव लैता है इसलिए यहां पर क्या है ठंडी नहीं होती है यहां पर इतनी ठंडी नहीं होती जितनी होने शReaguir क्या थंड़ी कह बंग आने से रोक लेता है तो अपसाना झाई भी पर जाएंगे लेकिन जब नीचे आएंगे तो वहाँ पर क्या होगा तापमान बढ़ेगा प्रत्वी में देखिए नीचे जाने पर जब आप जितना नीचे जाएंगे तो वहाँ पर क्या होगा तापमान बढ़ेगा यही वीजन है उचाई पर क्या है मौसम अलग होता है य और पवन के बारे में और जो भी कारक हैं जलवायू को जो प्रभावित करते हैं सबको हमें एक साथ समझेंगे और आगे भारत के मौनसून के बारे में भी पढ़ेंगे क्यूंकि हम लोग भारत पढ़ रहे हैं लियन जियोग्रफी पढ़ रहे हैं भारत का भूहल पढ़ रह तो word पे focus ना करके जो भी जलवायू के कारक है वो आप किसके regarding समझ रहे हैं वो हम भारत के अनुसार समझने की कोसिस कर रहे हैं आगे classes में और भी अच्छे से मैं आपको clear कर पाऊंगे I hope आप सभी को वीडियो बहुत अच्छा लगा अगर आपको जरासा भी वीडियो शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए आप कोई भी सुझाव देना चाहते हैं नीचे कॉमेंट करके बता सकते हैं धन्यवाद